हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, एक कंपनी का रिजल्ट आया है। रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और हालांकि जो आने वाला क्वार्टर है या फिर जो बीता हुआ क्वार्टर है, सभी क्वार्टर इसके इंटरेस्टिंग आ रहे हैं, इसलिए इस कंपनी के रिजल्ट को देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये कौन सी कंपनी है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मॉसचिप के बारे में। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये कंपनी जिस भी फील्ड में काम कर रही है, जैसे कि सेमीकंडक्टर, बहुत ही इस समय चर्चित सेक्टर है सेमीकंडक्टर, साथ में इंटीग्रेटेड इंजीनियरिंग सोल्यूशन प्रोवाइड करती है और यहाँ तक कि यह company end to end IoT solutions भी प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों, ये तो कंपनी का रहा कि बिजनेस मॉडल क्या है। इनके जो सोल्यूशन है इसके माध्यम से सेमीकंडक्टर सिस्टम या फिर आईओटी के माध्यम से कौन-कौन से इंडस्ट्री को एक कैटर करते हैं, इनके बारे में बातचीत करने वाले हैं। इस कंपनी के बारे में मैं बहुत पहले भी आपसे बातचीत कर चुका हूं। तो ये किस इंडस्ट्री को कैटर करते हैं, किनको सर्व करते हैं, यहाँ देखिए एग्रीकल्चर, ऑटोमोटिव, मेडिकल डिवाइसेज, यहाँ तक कि आप देखिए एआई, रोबोटिक्स, सिक्योरिटी और कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स, इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन और ट्रांसपोर्ट लॉजिस्टिक, होम ऑटोमेशन और एरोस्पेस सेगमेंट में ये कंपनी सर्व करती है। चलिए दोस्तों, अब इसके रिजल्ट को देखते हैं देरी ना करते हुए, क्योंकि बहुत ज़रूरी है इसके रिजल्ट को देखना, फिर आप समझ पाएंगे। दोस्तों, अभी ये मैं सितंबर 23 से सितंबर 22 के बीच में तुलना करूंगा, फिर उसके बाद और बहुत सारे क्वार्टरली रिजल्ट दिखाऊंगा, जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा एक इंटरेस्टिंग बदलाव होता हुआ जो इस कंपनी के सेल्स और नेट प्रॉफिट में दिख रहा है, उसके बारे में भी मैं आपको बात करूंगा, उसके बारे में भी और आपको दिखाऊंगा। यहाँ देखिए जो सेल्स है, मैं ईयर ऑन ईयर बात करूंगा। यहाँ पे आप देखिए जो सेल्स है वो 46% से अप हो रहा है, यानी 46% से बढ़ा है। सितंबर 23 में जो सेल्स है 71 करोड़ हो गई है और जो सितंबर 22 में थी 49 करोड़ थी, यानी 49 करोड़। दोस्तों, अगर हम इबिटा की बात कर लें तो 95% से अप है। सितंबर 22 में आप देखिए कि 5 करोड़ था, यहीं अब बढ़ के आप देखिए कि 10 करोड़ हो गया है। दोस्तों, अगर वहीं अगर हम नेट प्रॉफिट को देख लें तो नेट प्रॉफिट आप देखिए कि 193% से अप हुआ है, यानी कुल मिला जुला कर कहें तो दोगुना हो गया है नेट प्रॉफिट। आप देखिए कि 1.24 CR था नेट प्रॉफिट 2022 में, जो अब बढ़ के 3.63 CR हो गया है। दोस्तों, उसी तरह ईपीएस भी कंपनी का इंक्रीज हुआ है, बढ़ा है 150% से, यानी डेढ़ गुना हो गया है। आप देखिए कि पहले ईपीएस सितंबर 22 में 0.08 था, अब बढ़ के पॉइंट टू जीरो हो गया है। दोस्तों ये तो रहा ईयर ऑन ईयर कंपनी का जो ग्रोथ परफॉर्मेंस है रिजल्ट का, उसके बारे में। अगर हम कर लें कि कंपनी जून तेईस यानी पिछले क्वार्टर से कैसा परफॉर्म की है, तो आप देख सकते हैं कि पिछले क्वार्टर से भी कंपनी ने अच्छा परफॉर्म करती हुई दिखाई पड़ रही है। तो दोस्तों अगर हम रिजल्ट की बात कर लें कि इस बार का रिजल्ट कैसा रहा, तो इस बार का रिजल्ट कंपनी ने एक्सलेंट पेश किया है और आगे भी ऐसे ही करती रहेगी, क्योंकि इस कंपनी की आ, या फिर इस ये जो प्रोडक्ट बनाती है उसका डिमांड है। दोस्तों अब हम देखेंगे कंपनी के क्वार्टरली और रिजल्ट को जो मैं आपको दिखाना चाहता था उसके बारे में बातचीत करेंगे कि क्या खास है, क्यों मैं आपको क्यों उसके बारे में आपसे बातचीत कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो, आप यहाँ पे देख पाओगे। आ, मैं बात करूँगा अब कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हो कि कंपनी का जो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट शो हो रहा है वो सितंबर 20 से हो रहा है। आप देखिए कि 23 करोड़ की सेल्स हुआ करती थी सितंबर 20 में, अब ये सेल्स धीरे धीरे बढ़ी है। आप देख सकते हो कि हर क्वार्टर में कंपनी की जो सेल्स है वो अप हुई है। यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट, इसे हम गिरावट नहीं कहेंगे, थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है, लेकिन आप देखेंगे कि लगातार कंपनी की सेल्स अप होती हुई दिखाई पड़ रही है प्रत्येक क्वार्टर में। तो दोस्तों किसी भी कंपनी के लिए ये एक अच्छा साइन माना जाता है। और हम बात कर लें ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, तो यहाँ पे आप देखिए कि जो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था सितंबर 20 में minus three nine C R था, जो कि अब धीरे धीरे हर क्वार्टर में बढ़ा है। आप देखिए क्वार्टर में बढ़ते हुए अब इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो गया है सेवन पॉइंट सेवन थ्री हो गया है। दोस्तों ये अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देख रहे हो तो बीच में आपको एक्सपेंसेस पे भी ध्यान देना चाहिए। थोड़ा बहुत अगर फ़र्क आता है तो उसे आप इग्नोर कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हम बात करेंगे कंपनी के नेट प्रॉफिट की। यहाँ पे आप देखिए कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो कैसा है। यहाँ पे देखिए कि point sorry minus three three point four three C R था कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था, जो कि घटते घटते आप यहाँ पे देखिए कंपनी का जो परफॉर्मेंस है किस तरह से है। अभी फ़िलहाल में जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है three point two one C R है। एक क्वार्टरली रिजल्ट हो गया दोस्तों। एक बार आप ईयरली रिजल्ट देखना, यानी P yearly P N L को आप चेक करना, फिर आप पाओगे कि कंपनी का प्रॉफिट किस हिसाब से बढ़ा हुआ दिखाई पड़ेगा। चलते हैं कंपनी के पीएनएल पे। यहाँ पे हम कंपनी के जो सेल्स हैं वो ईयरली तौर पे ट्रैक करते हैं, जो कंपनी का प्रॉफिट है वो भी ईयरली तौर पे ट्रैक करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए जो सेल्स है कभी पंद्रह करोड़ की हुआ करती थी, मार्च चौदह में आठ करोड़ की, सोलह में पाँच करोड़ की, लेकिन सोलह के बाद ही कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो चेंज होना शुरू हुआ और आप देखिए कि लगातार कंपनी में इम्प्रूवमेंट देखने को मिली है। अड़तीस करोड़ की सेल्स बढ़ के एक सौ अंठानवे करोड़ हो गई है। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात कर लें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आप देखिए कि यहाँ पे <clears throat> यहाँ से हम देखेंगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट को मार्च बीस से, यहाँ पे देखिए कि पंद्रह करोड़, मार्च उन्नीस से भी आप देख सकते हो कि सोलह करोड़ थी और फिर उसके बाद कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो धीरे धीरे सुधरता गया है। अभी फ़िलहाल में छब्बीस करोड़ का है और इस बार ईयरली में भी नेट प्रॉफिट अच्छा शो करेगा, इतना आशा है। यहाँ पे आप देखिए कि जो कंपनी में बदलाव देखने को मिला है मेन रूप से मार्च बीस से ही हम कह सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि माइनस छियालीस करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, लेकिन आपको इसको देखने की ज़रूरत नहीं, हम सीधे नेट प्रॉफिट पे चलते हैं और देखेंगे कि नेट प्रॉफिट कहाँ से चेंज हुआ है। आप देखिए कि net profit forty six C R था और minus forty six C R था, अब फ़िलहाल में छः करोड़ है नेट प्रॉफिट ईयरली तौर पे। आपको मैंने जैसा कि दिखाने का कष्ट किया, आपने देखा भी। तो दोस्तों ये रहा कंपनी के परफॉर्मेंस से संबंधित चीज़ें। कंपनी का परफॉर्मेंस सुधर रहा है, छः करोड़ का नेट प्रॉफिट है और यहाँ पे कुछ और सुधार की ज़रूरत है, सेल्स से ज़्यादा प्रॉफिट बनाने की ज़रूरत है, लेकिन फिर भी कंपनी अच्छा कर पा रही है। इसके क्वार्टरली रिजल्ट से हमें पता चल रहा है। अगर आप हैं इस कंपनी में तो आप बने रहिए और ये कंपनी आपको बहुत अच्छा मुनाफा कमा के देगी। तो दोस्तों ये रहा वीडियो। आप यहाँ पे फिक्स्ड एसेट पे भी ध्यान दे सकते हो, कभी तीन करोड़ का।